जो हमारा टॉपिक है वो mass spectroscopy है। Mass spectroscopy में हम मैस की बेस पे सेपरेशन कर रहे होते हैं, ठीक है। लाइट spectroscopy में क्या करते होते थे? लाइट spectroscopy में अगर हमारे पास एक मिक्स्ड लाइट है, उस सबको सेपरेट कंपोनेंट में, प्योर कंपोनेंट्स में आ, कर देना और पता कर लेना कि इसमें कौन कौन से वेवलेंथ्स मौजूद हैं, ठीक है, वेवलेंथ्स मौजूद हैं। प्योरली मोनोक्रोमेटिक लाइट को ऑब्टेन कर लेना। लाइट spectroscopy में हम जो स्पेक्ट्रम भी ऑब्टेन कर रहे होते हैं वो सब कुछ। तो इसके बाद आता है mass spectroscopy. Mass spectroscopy में हमारे पास नॉर्मली फॉर एग्जांपल अगर हाइड्रोजन का आ, कोई सैंपल मौजूद है ना, तो इस हाइड्रोजन के सैंपल में प्रोटियम भी होगा, ड्यूटेरियम भी होगा और ट्रिटियम भी होगा। इसी तरह हमारे पास जो मिक्स्ड सैंपल्स होते हैं, फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई मिक्स्ड मटेरियल मौजूद है जिसमें बहुत सारे एलिमेंट्स मौजूद हैं, उसके आइसोटोप्स भी मौजूद हैं या एक्सेट्रा बहुत कुछ, तो उन सबको सेपरेट करना, प्योर फॉर्म में ऑब्टेन करने की कोशिश जो है mass spectroscopy के थ्रू की जाती है। इन सबको सेपरेट किया जाता है on the basis of their charge to mass ratio. तो चार्ज टू मास रेशो जिनकी सिमिलर होगी वो हमें एक कंटेनर में मिल जाएंगे, दूसरे में दूसरे वाले और तीसरे में तीसरे, और इस तरह से हमें सेपरेटेड फॉर्म में सारे के सारे सैंपल्स मिल जाते हैं। और ये नॉर्मली ज़्यादातर हम आइसोटोप्स की सेपरेशन के लिए भी करते हैं, इवन जो सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है जिनके मैस में जो फ़र्क होता है वो एक परसेंट या उससे भी कम का होगा, ठीक है, कि जिनमें एक न्यूट्रॉन ज़्यादा हो, एक में फॉर एग्जांपल टू न्यूट्रॉन है, दूसरे में थ्री न्यूट्रॉन्स हैं, तो इन दोनों में भी फ़र्क कर पाना, क्योंकि ये बहुत टाइनी टाइनी मैसेज होते हैं, तो ये सारी चीज़ें इनमें नॉर्मली हम देख रहे होते हैं जो हमारे मेन वेइंग मशीन्स होती हैं जिनसे हम मैसेज फॉर एग्जांपल कैलकुलेट करते हैं, तो हम फाइव के जी को और फाइव पॉइंट वन के जी दोनों को एक जैसा ही ले रहे होते हैं ना, फ़र्क ही नहीं पड़ता। यहाँ पे जो डिफरेंस इन मैसेज होता है ना वो बहुत कम होता है, बहुत टाइनी होता है, तो उसको भी डिटर्मन कर पाना उसके लिए हाईली प्रिसीजन चाहिए होती है। और ये प्रिसीजन फिर इस ऑपरेटर्स के थ्रू पॉसिबल की जाती है, जिसमें सबसे पहले हमारे पास इस कंटेनर में आ, हम इस आ, जो हमारा सैंपल है उसके आइंस को प्रिपेयर करते हैं। उन, उन आइंस को प्रिपेयर करने के लिए हम आ, पहले से ही या कोई इलेक्ट्रॉन्स के बम्बार्डमेंट कर दी इन पे, ठीक है, वोल्टेज प्रोवाइड कर दी और ये आयनाइज हो गया हमारा सैंपल। ये आयनाइज जो सैंपल है हमारे पास, इस पर पॉजिटिव चार्जेस मौजूद हैं, ठीक है, पॉजिटिव आयंस मौजूद हैं, उन्होंने इलेक्ट्रॉन्स को लूज़ कर दिया, ठीक है, तो let's say उन सारे पॉजिटिवली चार्ज हैं और कुछ let's say negatively charge भी होंगे। तो ये फिर यहाँ से हम सैंपल के जो आयंस हैं उनको नेक्स्ट कंटेनर तक लेके आते हैं। इस कंटेनर में हमने ये सारे आयंस डिफ्यूजन के थ्रू यहाँ पे आ गए, ठीक है, यहाँ पे आ गए, तो यहाँ पे हमने इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड की होती है, यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन let's say इस डायरेक्शन में होगी, ठीक है, और जो इलेक्ट्रिक फोर्स की डायरेक्शन होती है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के इक्वल ही होती है। तो फोर्स जो है, फोर्स भी, इलेक्ट्रिक फोर्स भी जो इन पे लग रही है वो इसी डायरेक्शन में लेट से लग रही है। और जो मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड हम जो इसको प्रोवाइड कर रहे हैं वो क्या है, तो और जो मैग्नेटिक फील्ड जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं ना वो आउट ऑफ the page आ रही है, मतलब ऐसी आ रही है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड ये पेज की डायरेक्शन के अलोंग है, इस डायरेक्शन में है इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में ऐसे परपेंडिकुलर है इसके, हम देख सकते हैं, ठीक है। परपेंडिकुलर हमने अप्लाई की, वो आउट ऑफ the page है और इसे हम ऐसे डॉट्स से शो करते हैं ऐसी मैग्नेटिक फील्ड को। तो ये चार्ज पार्टिकल्स आ रहे हैं, ठीक है, यहाँ से, और ये इस फील्ड में मौजूद होंगे तो फिर इन पे जो मैग्नेटिक फोर्स लगेगी ना, मैग्नेटिक फोर्स बी की डायरेक्शन में नहीं होती, इस डायरेक्शन में नहीं होगी मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स होगी क्यू वी क्रॉस बी की डायरेक्शन में, ठीक है, वी क्रॉस बी की डायरेक्शन में। अगर ये ये अगर हम देखें, ये अगर जो पार्टिकल जो बिल्कुल स्ट्रेट, अब ये रैंडम मूव कर रहे हैं ना, कोई इस तरह की वेलोसिटी का होगा, कोई इस तरह की वेलोसिटी का होगा, ठीक है। तो ये जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन मोशन में होंगे ना, ये जो स्ट्रेट लाइन मोशन में आएंगे, ये अगर हम देखें तो ये मैग्नेटिक फील्ड के भी परपेंडिकुलर है, मैग्नेटिक फील्ड ये है ना, और ये ऐसे मूव कर रहे हैं, तो ये वी और बी के दरमियान का एंगल 90 डिग्री हो गया, ठीक है। तो तो ये 90 डिग्री हो गया और जो फोर्स है वो वी और बी के दोनों के परपेंडिकुलर लगेगी, ठीक है। वी को रोटेट करेंगे in the direction of B, तो ये ठीक है। तो ये अगर इसकी डायरेक्शन को हम डिटरमिन करना चाहते हैं ना, ये बी की डायरेक्शन है, ठीक है, ये ऐसी होगी और ये वी की डायरेक्शन है। इस पॉइंट पे हमने इसका ये वेक्टर रखना है, ठीक है। मैं इसे यहाँ पे ऐसे, अब इसको रोटेट करना है इसकी डायरेक्शन में, मैं अब ये करती हूँ, ये ऐसे हम करेंगे, ये है ऐसे करेंगे, तो ये मैं अपना हाथ, ठीक है, ये ये है वी और वी को रोटेट करेंगे बी की तरफ, तो ये ऐसा बनेगा, ठीक है। तो ये जो बिल्कुल इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फोर्स लगेगी, तो मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन जो है वो भी डाउनवर्ड हो जाएगी। तो लेकिन हम चाहते हैं कि इलेक्ट्रिक फोर्स ऑपोजिट हो, तो ये मैं प्लेट्स की <laughs> पोलैरिटी चेंज कर देती हूँ, ठीक है। हम चाहते हैं दोनों ऑपोजिट इन डायरेक्शन फोर्सेस लगें, तो अब जो इलेक्ट्रिक फोर्स है वो ऊपर की तरफ लगेगी, क्योंकि इलेक्ट्रिक फोर्स की डायरेक्शन वही है जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है, तो electric field positive to negative होते हैं ना, तो ई फील्ड की डायरेक्शन ये हो जाएगी और मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन डाउनवर्ड हो जाएगी उन पार्टिकल्स के लिए जो ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ऐसे मूव कर रहे हैं, ठीक हो गया। ये अभी हमने देखा था उनके लिए, बाकी जो सारे होंगे ना वो ऐसे मूव करेंगे, कुछ ऐसे मूव करेंगे, डिफरेंट एंगल्स पे मूव करेंगे, लेकिन ये जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन मूव कर रहे होंगे ना, ये यहाँ से पास कर जाएंगे अनडिफ्लेक्टेड। तो इनकी स्पीड कितनी होगी वो देखने के लिए इस पॉइंट पे क्या हो जाएगा, हमने ये कंडीशन लगा देनी है अनडिफ्लेक्टेड पार्ट के लिए कि हम कहेंगे कि जो जिस पॉइंट पे जो ये टू फोर्सेस जो हैं अगर एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगी तब ही तो डिफ्लेक्शन नहीं हो रही ना, ठीक है। अगर ये फोर्सेस इलेक्ट्रिक फोर्स ज़्यादा होती, इलेक्ट्रिक फोर्स फॉर एग्जांपल, तो ये पार्टिकल इलेक्ट्रिक फोर्स वहाँ उस डायरेक्शन में है तो ऐसे मूव करता जैसे ये कुछ कर रहे हैं। जिन पे मैग्नेटिक फोर्स ज़्यादा लग रही है वो इधर कर रहे हैं, जिन पे दोनों नहीं लग रही वो तो अपने पाथ में ही है, स्ट्रेट लाइन मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो उनके लिए हम क्या कंडीशन करेंगे कि ये दोनों इक्वल हो गई हैं सो that कि उनकी भी ट्रेजेक्ट्री पे कोई फ़र्क नहीं आया। और फिर ये इक्वल फोर्सेस का हो गया और ये F E is equal to F B, अब F E is Q times E, और ई हमें पता है कि हमने कितनी यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट की है, और एफ बी होता है Q V B, V cross B. मैंने अभी बताया कि इन दोनों के दरमियान जो एंगल है 90 डिग्री है, तो ये Q V B sine theta होता है ना, साइन 90 डिग्री is 1, तो ये क्यू वी बी, इसलिए यहाँ पे मैंने डायरेक्ट मैग्नीट्यूड्स यूज़ किए हैं क्योंकि हमने पहले ही बता दिया कि ये इनकी जो परपेंडिकुलर होगी वही, तो ये क्यू क्यू कैंसिल हो गया, तो E by B is equals to V. This is the speed of the particles that passes undeflected through this container. तो अब ये वाली इस स्पीड के पार्टिकल, ये अब कांस्टेंट स्पीड है उन सब की, यहाँ से ये जो स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहे हैं ये सारे इस कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहे हैं, और हमने एक यहाँ पे सिलेक्टर, ये वेलोसिटी सिलेक्टर हो गया ना, इन्होंने सिर्फ इस वेलोसिटी के जो पार्टिकल्स हैं वो सिर्फ इस, इस रीजन से पास करते हुए ना दूसरे कंटेनर में एंटर कर लेंगे। अब हम वो दूसरा कंटेनर बनाते हैं, ये थोड़ा अजीब हो गया। तो यहाँ पे नेक्स्ट कंटेनर हम बनाते हैं, तो ये सैंपल था जिससे ये पार्टिकल्स इधर आए, तो जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन रैंडम मोशन है फॉर एग्जांपल, तो जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन मूव कर रहे थे वो आ, ऐसे चले जाएंगे। यहाँ पे इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड की जा रही है, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है और मैग्नेटिक फील्ड हमने out of the page create की हुई है, ठीक हो गया, उसका वेक्टर ऊपर की तरफ है। और यहाँ से जो पार्टिकल्स हैं, यहाँ से वेलोसिटी सिलेक्टर ये होगी जिन्होंने सिर्फ उन पार्टिकल्स को यहाँ से पास होने दिया जिनकी स्पीड थी v is equals to B by E, E by B, sorry E by B. तो यहाँ से आगे हमने इस यहाँ पे प्रोवाइड की है, की हुई है मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसी है, ठीक है, इस तरह की है, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड ऊपर थी तो डिफ्लेक्शन हम कह रहे थे ना, मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन नीचे की तरफ थी। अब ये इस तरह की हो गया ना, तो इनकी मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन ऊपर की तरफ होगी, तो ये डिफ्लेक्ट ऊपर की तरफ करेंगे, बस फ़र्क ये आएगा। अगर हम ये डॉट कर देते तो ये नीचे की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाते, एक ही बात थी, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक फोर्स अब यहाँ पे जो है ना ऊपर की तरफ लगेगी और ये फिर सारे के सारे पार्टिकल जो यहाँ से आ रहे होंगे ये ऐसे कर्व करेंगे, depending upon their mass to charge ratio और चार्ज टू मास रेशो, ये ऐसे कर्ल करके यहाँ पे एक लगी होगी स्क्रीन, उस पे जाके स्ट्राइक करेंगे, ठीक है। काउंट से हमें ये पता चल जाएगा, इनके काउंट करेंगे कि कितने ज़्यादा यहाँ पे सैंपल कितना ज़्यादा मौजूद है, ठीक है, कितने एटम्स मौजूद हैं। और उसके अलावा एक ये चीज़ होती है कि ये जो रेडियस है ना इस कर्व का, ये रेडियस आर वन, ये are to, ये आर थ्री, ये इन्होंने सर्कुलर पाथ में मूव करना शुरू कर दिया। और सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए उनके पास फोर्स कहाँ से आई, वो सेंट्रीपिटल फोर्स किसने प्रोवाइड की, वो इस मैग्नेटिक फोर्स ने प्रोवाइड की। तो मैग्नेटिक फोर्स जो है यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स के इक्वल है या प्रोवाइड कर रही है। और यहाँ पे एफ बी है, Q V B is equals to M V square by R, ठीक है, V and V this cancel, ये एम वी बाई are. तो मैं क्यू बाई एम को एक तरफ ले लेती हूँ, तो ये we by B are हमारे पास आ गया। वी हमें पता है कि इन सब की क्या थी, ठीक है, वी इन सब की कांस्टेंट थी ना, जो कि थी ई बाई बी। तो यहाँ पे हम पुट कर देते हैं वी की जगह E by B dot B R, so it is E by B square R. E हमें पता है क्या प्रोवाइड की, बी भी हमें पता है। यहाँ पे ये भी हमने लेट किया कि यहाँ पे बी का जो मैग्नीट्यूड था ना वो यहाँ पे दोनों का सेम है, ठीक है, तो इसलिए ये वाली बी और ये वाली बी जो यहाँ पे फोर्स लग रही है दोनों में बी सेम है, इसलिए, ठीक है। तो ये भी नॉन है, ये भी नॉन है, और ये हम इस स्केच से या इस सेटअप से ये जो उन्होंने ट्रेजेक्ट्री क्रिएट की है एक कॉमन सेंटर लेते हुए हम इनके रेडियस फाइंड कर सकते हैं। पुट करेंगे तो हमें उनकी चार्ज टू मैस रेशो पता चल जाएगी और इस तरह से इनकी सेपरेशन भी हो जाएगी, सारा का सारा सैंपल भी सेपरेट हो जाएगा। यहाँ पे let's say protium आ गया, यहाँ पे ड्यूटेरियम आ गया, यहाँ पे ट्रिटियम आ गया, ठीक है। आइसोटोप्स हैं तो इनमें चार्ज तो सेम होगा ना, क्योंकि न्यूट्रॉन नंबर्स इनमें डिफरेंट होते हैं। अच्छा, इनमें एटॉमिक नंबर सेम होता है, मास नंबर डिफरेंट होता है। Atomic number is proton number इन सब में सेम है, न्यूट्रॉन नंबर डिफरेंट है, charge is same in all of them, ठीक है। अगर हम सिर्फ एक हाइड्रोजन की बात करें, आइसोटोप्स की बात करें, चार्ज is same, लेकिन इसका मास सबसे कम है, इसका सबसे ज़्यादा, इसका ज़्यादा और इसका सबसे ज़्यादा। तो ये क्यू बाय एम के बेस में हम देख सकते हैं सेपरेशन हुई है। तो जिसका मैस मैस और रेडियस का डायरेक्ट रिलेशन है, मैस ज़्यादा है तो आर भी ज़्यादा है, तो इसका मैस सबसे ज़्यादा है तो आर भी इसका सबसे ज़्यादा, ठीक है। ये दोनों क्योंकि दोनों डिनोमिनेटर में आ रहे हैं ना, इस वजह से ये मैंने बात कही है। सो ये था mass spectroscopy.